नमस्कार किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे basf कंपनी के बहुत ही प्रचलित downy mildew specialist acrobate fungicide के बारे में। यह किस प्रकार से काम करता है, इसमें टेक्निकल कंपोजिशन क्या पाया जाता है, इसको कौन-कौन सी फसलों में प्रयोग किया जा सकता है और यह कौन-कौन सी बीमारियों को कंट्रोल कर लेता है, और साथ ही जानेंगे इसकी डोज और इसकी मार्केट प्राइस क्या होती है। इन सभी बिंदुओं पे हम संपूर्ण चर्चा करेंगे। यदि आप सब्जी की खेती करते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। वीडियो को अंत तक जरूर देखें और यदि चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको ऐसी ही जानकारी मिलती रहे। Acrobate basf कंपनी का एक मॉडर्न टेक्नोलॉजी पे आधारित सिस्टेमिक फंगिसाइड है, जिसमें Dimethomorph 50% डब्ल्यूपी फॉर्मुलेशन में पाया जाता है। इसको मुख्य रूप से ओमिसाइट्स ग्रुप के फंगस को कंट्रोल करने के लिए तैयार किया गया है। ओमिसाइट्स ग्रुप के फंगस वह होते हैं जो downy mildew जैसे घातक रोग को फैलाते हैं और उसके साथ ही पछेती झुलसा रोग के भी कारक होते हैं। यह दोनों बीमारियां काफी खतरनाक होती हैं, पूरी की पूरी फसल को मात्र तीन से पांच दिनों में ही पूरी तरह से नष्ट कर सकती हैं। यदि सही समय पे सही दवाई का प्रयोग नहीं किया जाए तो काफी नुकसान देखने को मिलता है। तो Acrobate downy mildew और पछेती झुलसा को बहुत ही अच्छी तरह से कंट्रोल कर लेता है। Acrobate के स्प्रे से यह बीमारी को वहीं पर रोक देता है। इसमें सिस्टेमिक और टान सिमिलर एक्शन होता है, क्योंकि downy mildew पत्तियों की निचली सतह से शुरू होता है और downy mildew का सबसे ज्यादा प्रकोप खीरा, ककड़ी, तरबूज, खरबूजा और अंगूर, टमाटर जैसी फसलों में देखने को मिलता है। तो यह उसके लिए रामबाण की तरह से काम करता है। इसके अलावा इसमें आलू, मिर्च, बैंगन, फूल गोभी, पत्ता गोभी, सेब, अनार आदि सभी तरह की फसलों में इसका प्रयोग किया जा सकता है। अब बात करते हैं इसकी डोज क्या रखी जाती है। तो इसको डेढ़ से दो ग्राम प्रति लीटर पानी के आधार पर घोल तैयार करके फसलों के ऊपर स्प्रे किया जा सकता है। इसको अन्य सभी तरह के फंगिसाइड, इंसेक्टिसाइड और पीजीआर के साथ में मिक्स करके भी स्प्रे किया जा सकता है। इसके अगर हम मार्केट प्राइस की बात करें तो 100 ग्राम का इसका पैक छह सौ पचास रुपए से लेकर सात सौ रुपए में बाजार में मिल जाता है। यह काफी अच्छी क्वालिटी का फंगिसाइड है, तो इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं और अच्छा रिजल्ट ले सकते हैं। यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।